हलो फ्रेंट्स नमस्का स्वागत है आप से भी का इन सुंदर सुंदर रोजी के साथ और बहुत प्यारे फूल खेले हुआ है गार्डन में आज कल तो बहार आयो हुई है और डेली इनके से कुछ नो कुछ जो स्पेंट हो जाते हैं उनको हटाते भी रहते हैं और कुछ दिखाते हूं अपने गार्डन में खेले हुए कलर फूल कंछ पिर फ्रेंट में जितने पोर्शन ंमे धूपाती है तो तो एस वक्त सपाने के विंटर कश में काफी साथ nuteter की शान की और दिखा रहे हूं हो और वहीं हमआपको धिखा रही आहाएं तो बड़ी खुषि उत जब इस तरह से फ्लावरिंग हो रही होती है अपने गार्डन में तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में मैं आप से चता हूंगी कि जब फेबरी मार्च में जहां मोसम सुहागना हो जाता है सीजन चेंज होता है तो बहुत सारे चेंजिस भी आते हैं गार्डन में एक तो हमारे वेजिटेबल्स के भी फ्रूट्स के भी और हमारे जो पर्मनेंट गर्मी के प्लांट्स हम लोग लगाते हैं ऐसी तो हम नवंबर से ही लगानी स्टार्ट कर देते हैं मगर इन दिनों में भी लगाते हैं तो खात देने का काम बहुत सारे काम होते हैं तो जहां सीजन होने के साथ-साथ कीडों का अटैक भी होना स्टार्ट हो जाता है मिली बग्स हो गए और यह स्पाइटर माइट्स वगएरा यह सब अटैक करना चुरू कर देते हैं तो इसके लिए भी हमें गार्डन में टाइम टू टाइम स्प्रे करना पड़ता है पेस्टिसाइड से इंस यूज करती है तो अभी जो सिजन है दूरी है कि अपने प्लांट्स को हम इंसेक्ट से बचाएं तो इसके लिए हमें क्या करना है यह मेरा दो लिटर का स्प्रे ऐ और इसमें मैं पानी भरली है ऊपर सी थोड़ा सखहा लिए रखना है और क्वेर्ट इंसेक्त्तित्स है यह है नेम ऑयल तो यह मेरे पास हमेंषा होते हैं रखे रखते हूं मैं शीशी लाके यह क्योंकि आसे और मेरे गार्डन में ब्रांट भी बहुत सारे हैं तो हम खाली मीम ओयल पानी में डालके स्प्रेंड नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें घुलता नहीं है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि या तो हम सार्फ है या फिर विम लिक्विड जो हमारे घर में इस्तिमाल होता है या फिर hand wash हो गया इस तरह से इनको इस्तेमाल करते हैं तो friends मेरे यहां भी जब यह hand wash के जो पाउच आते हैं यह विम जो kitchen में इस्तेमाल करते हैं liquid इनके पाउच जो खाली हो जाते हैं खतम हो जाते हैं तो मैं इनको इस तरह से लाके garden में रख देती हूं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के क्योंकि इनके अंदर से पूरा liquid निकलता नहीं है और जितना हमें स्प्रे करने के लिए चाहिए वह इसके अंदर sufficient होता है तो मैं इनको फैक्ती नहीं हूं और आप तंजूस समझ लीजे लेकिन मैं इसे अच्छे से इस्तिमाल करते हूं और इनमें पानी बढ करते हैं किस तरह से मैं इस्तिमाल करते हूं तो यह तीक ही इस तरह से इसके इस पर नगोशूस थोड़ा सा पाणी भखे रख़ए ताक्य एकदम से युद्धम से भी न सुखे और टाइम पे मुझे यह इस तरह से मिल जाता है ए आप रच पानी चाहिए तो यहां टाल कर इस तरह से कैंची से काट लेजिए और इसके बाद में जो यह बचता है यह बहुत मजबूत होता है इसके अंदर प्लांट लगा सकते हैं कोई भी छोटे-छोटे और यह बहुत दिन चलता है बहुत दिन भी बहुत साल भी चल जाता है क्योंकि बड़ा थिक सा पॉलितिन होत 15-85 ब blueberry कम से कम डालेंगे Влад हर दाल सकते हैं बऑब बहुत जादा करना चाहिए वह इस तरह से और 15 दिन अगर कीडे लग गया तो 15 दिन दं में इसका कपाएजर loser Fame और वह बहुत थैजर नहीं भी लग थी इसका करना अच्छा रहता है थाकि आगे इसके वोई के अपर कर और इसके बाद में स्प्रेयर को बंद करेंगे इस प्रेशर के साथ में पानी जाता है और बार बार इसको खिलाने दूलाने की जुरत में पड़ी तो इस तरह से स्प्रेय कर देंगे इससे आप देख सकते हैं मैं किस तरह से स्प्रेय करती हूं इसमें बहुत सारी तरीके से आप इसको कम जादा कर सकते हैं और यह काम फ्रेंट या तो अरली मॉर्निंग में करें या फिर शाब को करें दोपैर में इसका यूज नहीं करते हैं दोपैर में आजकल दूप भी पढ़ने लग गई है और अगर कीड़ा लगने से पहले ही इलाज करने तो और भी अच्छा ह है और जिस तरह से इसका ही प्रेशर जोसे लो हो जाता है फिर से इसमें प्रेशर करके और इसके पर स्प्रेय कर सकते हैं तो अच्छा रहता है अपने पौदों के बचाव के लिए यह मेरा में गार्डन है अब बहुत संदर संदर फूल खिले हूं है और हलांकि कीड़े मक कोई कीड़ मकोडों का अटैक हो और हमारे खराब हो पहले ही स्प्रेय कर रही हूं हाला कि मेरे गुलाब पे तो कुछ ऐसा नहीं है लेकिन मेरे यह डेलिया के जो प्लांट्स है इन में कुछ कीड़े का अटैक है दिखाई दे रहा है इसकी सड़े गले पत्तों को आज मैं मैंने सुपर हटा दिया है और मैंने देखा कि यह लीफ के अंदर दिखिए कुछ कीड़े का अटैक मुझे दिखाई दे रहा है यह आप लीफ में देख रहे हैं यह कीड़े का अटैक है और इससे बचाव करना बड़े ज़रूरी है अभी तो मैं इस पर नीम उयल का स्प् देखा है तो इसलिए आज मैं इस पे खूब अच्छे से इसको नहला होगी और बाकी जो असपास के प्लांट्स है उन सब को भी बहुत इच्छे से स्प्रे कर दें और यह जिसनी भी देर लगे कि अब इवनिंग में ही मैंने कर लेना है सारा काम और बाकी के वैसे सब्सक्राइब करने वाला है मेरे सभी रोजी जबकी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं और अभी भी मैंने वर्मी कंपोस्ट का इक बोरे निकाल के रखा है आपके दिखाते हूं यह तो यह भी मैं कल अपने इंडोर प्लांट्स में अब देने वाली हूं बहु आपके इस वक्ति यह ऐसा टाइम है कि यहां काटाइक होना सभाविक है जब भी मौसम चेंज होता है तो कीडों काटाइक होता है इसके लिए जोरुत होती हमें नीम और करें च्छान के भी स्प्रे कर सकते हैं और ज़बद पढ़ने पे हम अपने फंजी साइड जो आपका साफका या कोई और फंजी सैट जो आप इस्तिमाल करें उसको भी पानी में घोल के इस्तिमाल कर सकते हैं पौदो को बचाना सेफ रखना तो बहुत ज़रूरी इतनी मेहनत करते हैं हम लोग गार्डन में तो इस तरह से खराब हो जाएं तो बहुत ही बुरा लगता है और आप इस बर फर्स टाइम मेरे आपर इनस्टिश्यम की भी फ्लास लगे हैं और बहुत ही प्यारी कलर्स लगते हैं और अभी तो देखें काफी सारे फूल खिले में सर्दी के भी और गर्मी के बेभी स्टार्ट होने वाले तो इसी तरह से आप भी अपने गाड़ों की देख भा पर देता है तो इनका ध्यान रखना बड़ा जरूरी है और आपके पस कुछ भी नहीं है इन में से आप राक का लिजबी कर सकते हैं राक भी छड़क सकते हैं गुलाब के लिए भी गुलाब के उकर भी इसका अच्छा असर रहता है और बाकी के प्लांस पर भी आप सब्सक्राइब के लिए और उसको दीरे दीरे से चिड़कते होगे अपनी गार्ड़न में इस्तेमाल कर सकते हैं तो इस तरह सी सारे कीडे मकोडों का जो अटैग होता है उससे अपने प्लांस को बचाए जा सकता है तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में इतना ही मिलते है ने अधर आया हुए और डेली इनकी से कुछनों कुछ शोपेंट हो जाते हैं उनको हटाते भी रते हैं और इप मत्य हैं पूजा की काम मेरे लगा जाते हैं अधर्ड में और आपको भी मैं अपने फैंट्स गार्डन में खड़ी होए और संदर संदर फूल दिखाते हूँ मेरे फूलों पे फ्रेंट गार्डन में जितने प्रोशन में धूप आती है तो इस वक्त विंटर के फ्लार काफी सारे के लिए हूंगे और वहीं में आपको दिखा रहे हूं तो बड़ी खुश्ची होती है जब इस तरह से फ्लावरिंग हो रही होती है अपने गार्डन में क्यों फिर्ट्स आज की वीडियो में मैं आपसे चताओंगी कि फेबरी मार्च में जहां मोसम सुहागना हो जाता है सीजन चेंज होता है तो बहुत सारे चेंजिस भी आते हैं गार्डन में एक तो हमारे पस बहुत सारे काम हो जाते हैं कटिंग लगाना री पॉटिंग अनल आफटिंग करना और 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 ऐस आपको ग्राफ्टिंग हग पादिया तो वह भी आप कर सकते हैं सीड लिंक लगाते हैं जाव करतेयें वेजिटेबल च भी फूंट च कभी और हमारे जो परमेनित घृमिको एक करम आपकर लगाते हैं अगर होते हैं तो ज़िए सीजन चेंज होने के साथ साथ कीडो का अटक होुना स्टार्ड हो जाता है मिली बंत हो गए और यह फॉल्ट्र माइट वरह यह इस चेंड और डिया है। तो इसके लिए भी हमें गार्डन में टाइम टू टाइम स्प्रे करना पड़ता है पेस्टिसाइड से इंसेक्टिसाइड सो गयरा तो आज मैं आपसे यही शेयर करने वाली हूँ मैंने दो लिटर का बड़ा स्प्रे बोटल खरीद हुआ है फ्लिप कार्ट से मैंने ऑनलाइन परचेस किया था और उसी को मैं यूज करते हूँ ऐसे भी मैं प्लांट्स के ओपर पानी परठका करती रहती हूँ इससे पतियां भी साफ रहती हूँ और पिलांट्स देखने में भी सुंदर लगते हूँ तो अभी जो सीजन है उसमें जरूरी है कि अपने प्लांट्स को हम इंसेक्ट से बचाएं तो इसके लिए हमें क्या करना है यह मेरा दो लिटर का स्प्रेयर है और इसमें मैंने पानी भर लिया है उपर से थोड़ा सा खाली रखना है और फ्रेंट्स यह है नीम उयल तो यह मे रखते हूं मैं शीशी लाके क्योंकि इनकी जुरूत पढ़ती रहती है और मेरे गार्डन में प्लांट्स भी बहुत सारे हैं तो हम खाली नीम ऑईल पानी में डालके स्प्रेय नहीं कर सकते क्योंकि इसमें घुलता नहीं है ऑईल है तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि या तो हम सार्फ या फिर विम लिक्विड जो हमारे घर में इस्तिमाल होता है या फिर हैंड वोश हो गया इस तरह से इनको इस्तिमाल करते हैं